वेलकम फ्रेंड्स, आप लोगों का मेरे इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताऊंगा B L L B fifth semester यानी कि पाँचवें सेमेस्टर का एग्जामिनेशन जो 2019 में हुआ था उसका question paper लेकर आया हूं। आज का सब्जेक्ट है हिंदी लैंग्वेज और ग्रामर, हिंदी भाषा और व्याकरण। दोस्तों पेपर 60 नंबर का पूछा जाता है। इसमें पहला नोट दिया हुआ है, नोट सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा। आपको ऑब्जेक्ट टाइप क्वेश्चन दिए हुए हैं। क्वेश्चन नंबर एक में पहला कहता है सही विकल्प चुनकर उत्तर दीजिए। पहला है जो भाषा संचार माध्यमों में प्रयुक्त होती है उसे क्या कहते हैं? उसे कहते हैं दोस्तों संचार भाषा। अब दूसरा ऑब्जेक्ट पूछा गया था अपभ्रंश शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया? इसका आंसर था ए ऑप्शन पतंजलि ने। तीसरा पूछा गया था अष्टाध्यायी ग्रंथ रचित है। दोस्तों इसका सही आंसर था बी यानी कि पाणिनि द्वारा। चौथा ऑब्जेक्ट पूछा गया था वे वर्ण जिनका उच्चारण अन्य वर्णों की सहायता के बिना हो जाता है उन्हें कहते हैं। इसका ए ऑप्शन बिल्कुल सही था स्वर। स्वर कहते हैं दोस्तों हिंदी में ग्यारह स्वर होते हैं। अगला ऑब्जेक्ट पांचवा पूछा गया था क्रिया करने वाले को कहते हैं, क्रिया करने वाले को कर्ता कहते हैं। ए ऑप्शन बिल्कुल सही था। अगला ऑब्जेक्ट पूछा गया था दोस्तों छठवां, प्रतिकूल कौन से समास का उदाहरण है? इसका डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, बहुव्रीहि समास का उदाहरण है और इसका समास विग्रह होगा कूल के विपरीत विरोधी, बहुव्रीहि समास प्रतिकूल में। अब दोस्तों सातवां ऑब्जेक्ट पूछा गया था अशुद्ध शब्द का चयन करें। अशुद्ध शब्द आपको इनमें से छांटने थे। पहला उज्जवल सही है, दूसरा पूजनीय सही है, आशीर्वाद है जो गलत है और आविष्कार भी बिल्कुल सही है। आशीर्वाद में जो रकार लगी है इस पर रकार आनी थी, आशीर्वाद, इस प्रकार आशीर्वाद लिखा जाता है दोस्तों, ना कि इस प्रकार। यह बिल्कुल सी ऑप्शन बिल्कुल गलत है। अब दोस्तों पूछे जाते हैं क्वेश्चन, लघुत्तरीय प्रश्न, छह क्वेश्चन होते हैं, प्रत्येक क्वेश्चन तीन तीन नंबर का होता है। दूसरा क्वेश्चन पूछा गया था भाषा के तत्व लिखिए, इसके अथवा में पूछा गया था व्याकरण की परिभाषा दीजिए। तीसरा पूछा गया था हिंदी के स्वरों को लिखिए। दोस्तों आपसे हिंदी के स्वर पूछे गए हैं, हिंदी में ग्यारह स्वर होते हैं, आपको लिखने थे।
और इसके अथवा में पूछा गया था, हिंदी की विशेषताएं लिखिए। चौथा क्वेश्चन पूछा गया था, लिपि किसे कहते हैं, हिंदी की लिपि बताइए। हिंदी की लिपि देवनागरी लिपि है। इसके अथवा में पूछा गया था, संधि की परिभाषा दीजिए। पांचवा क्वेश्चन पूछा गया था, उपसर्ग की परिभाषा उदाहरण सहित दीजिए। इसमें अथवा में पूछा गया था, क्रिया संबंधी दोष तीन उदाहरण देकर समझाइए। छठवां पूछा गया था, सर्वनाम की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए। इसके अथवा में पूछा गया था, बहुव्रीहि समास की परिभाषा उदाहरण सहित लिखिए और इसका एक एग्जाम्पल भी लिखिए। बहुव्रीहि समास में दोस्तों वही प्रतिकूल वाला एग्जाम्पल आपको लिखना था क्योंकि उसमें बहुव्रीहि समास है। सातवां क्वेश्चन पूछा गया था, विकारी और अविकारी शब्दों में अंतर समझाइए। इसके अथवा में पूछा गया था, अभिज्ञा शब्द शक्ति को उदाहरण सहित समझाइए। अब दोस्तों आता है दीर्घोत्तरीय प्रश्न। पांच क्वेश्चन होते हैं, प्रत्येक क्वेश्चन आपको सात सात नंबर का होता है। आठवां क्वेश्चन पूछा गया था, भाषा की परिभाषा देते हुए इसके अंग समझाइए। इसके अथवा में पूछा गया था, हिंदी व्याकरण के इतिहास पर प्रकाश डालिए। नौवां क्वेश्चन पूछा गया था, हिंदी भाषा का उद्भव तथा उसके विकास पर प्रकाश डालिए। इसके अथवा में पूछा गया था, राजभाषा के रूप में हिंदी की संवैधानिक स्थिति स्पष्ट कीजिए। दोस्तों दसवां क्वेश्चन पूछा गया था, संधि के भेद उदाहरण सहित समझाइए। इसके अथवा में पूछा गया था, वाक्य किसे कहते हैं, रचना के आधार पर भेद समझाइए। ग्यारहवां पूछा गया था, विराम चिन्ह क्या है, हिंदी में प्रयुक्त विराम चिन्हों को उदाहरण सहित प्रस्तुत कीजिए। विराम चिन्ह के बारे में पूछा गया था दोस्तों। इसके अथवा में पूछा गया था, शब्द किसे कहते हैं, व्युत्पत्ति के आधार पर शब्दों के प्रकार समझाइए। बारहवां पूछा गया था, प्रत्यय किसे कहते हैं, इसके भेद सुधारण लिखिए, इसके भेद उदाहरण सहित लिखिए। बारहवें के अथवा में पूछा गया था दोस्तों, समास किसे कहते हैं, इसके प्रकार लिखिए। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को अधिक से अधिक बच्चों तक शेयर कीजिए, क्योंकि दिसंबर माह के लास्ट सप्ताह तक यानी कि 20 दिसंबर तक आपका एग्जाम चालू हो जाएगा। इस पेपर से आपके आने वाले पेपर में कुछ क्वेश्चन भी रिपीट किए जा सकते हैं। और आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आने अगले आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक तुरंत पहुंच सके। धन्यवाद।